Hi twelfhies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपनी government budget and the economy chapter को आगे बढ़ाएंगे। और गाइस हमने इसके प्रीवियस वीडियो में रेवेन्यू बजट देखा था। बजट के दो पार्ट्स होते हैं, रेवेन्यू बजट और capital budget, right? Revenue budget already पढ़ चुके हैं, आज के इस वीडियो में Capital Budget पढ़ने वाले हैं। तो गाइज अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो, वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो सब्सक्राइब करो, और अगर पहले से देख रहे हो और आज तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बहुत गलत बात है, जल्दी से सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो फॉर न्यू मोर वीडियोस। और आप अपने डाउट मुझसे youtube या फिर इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है Tabitamassey पूछ सकते हो। अब हम शुभारंभ करते हैं अपने चैप्टर का। तो गाइस देखो Capital Budget होता क्या है। सबसे पहले मैंने आपको बजट का मतलब बता दिया था, जिसमें एस्टिमेट शो किए जाते हैं रिसीट्स एंड एक्सपेंडिचर के। Capital Budget में कैपिटल रिसीट और कैपिटल एक्सपेंडिचर को शो किया जाता है। गवर्नमेंट बताती है कि उसने कहाँ से उसको कैपिटल रिसीट हो सकती है, यानी कि पैसा आ सकता है और कहाँ जा सकता है। अब सबसे पहले तो मैं ये कैपिटल का फंडा दूर करूँ, ये कैपिटल का मतलब क्या होता है। देखो कैपिटल का मतलब होता है एसेट्स या लाइबिलिटी से रिलेशन। आपकी या तो कैपिटल बढ़ती है या कम होती है, राइट। अब देखो सबसे पहले हमने रेवेन्यू बजट जो देखा था वो हमारे इनकम से रिलेटेड था, यानी कि हम जॉब कर रहे हैं, कहीं पर जा रहे हैं, काम कर रहे हैं और पैसा कमा रहे हैं, तो उसका रिलेशन आया तो हमारे एसेट से ना लाइबिलिटी से, भाई काम कर रहे हैं पैसा कमा रहे हैं। लेकिन अगर आप घर पर बैठे हो और आपको पैसा चाहिए, ठीक है, तो आपको घर पर बैठे बिना काम करे अगर पैसा चाहिए तो या तो आप अपना एसेट बेचोगे या फिर आप अपनी लाइबिलिटी किसी से उधार लोगे, प्लस कर दोगे। तो अभी जैसे कि हालात थे अभी कुछ समय पहले, अगर बंदों की नौकरियां छूट गई थी, घर पे बैठे थे, तो क्या हो रहा था गाइस, अपने घर के एसेट बेच रहे थे, लाइक टीवी, फ्रिज, जो सामान नहीं चाहिए, ताकि उनके पास पैसा आ सके। तो पैसा कब आ सकता है, या तो आप एसेट बेचोगे, ठीक है, जिसका रिलेशन एसेट से है, या फिर आप अपनी कोई लाइबिलिटी किसी से उधार लोगे पैसा आस पड़ोस से, रिश्तेदारों से कि भाई थोड़ी मदद कर दो, क्योंकि जॉब्स नहीं है। अगर जॉब होती तो वो रेवेन्यू का पार्ट होता है, इनकम होती है हमारी। लेकिन अगर इनकम नहीं हो रही तो हम इन दो चीज़ों को देखते हैं, एसेट्स और लाइबिलिटी को। हमारी इन्वेस्टमेंट भी गाइस जो होती है वो एसेट में करी जाती है या फिर हम किसी से उधार लेके इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो इसीलिए इसको कैपिटल बोला जाता है, राइट। समझ आया? अब बात करते हैं गाइस, कैपिटल का रिलेशन तो पता चल गया एसेट से है और लाइबिलिटी से है। कैपिटल रिसीट, इट मींस आपके पास पैसा आ रहा है, कैपिटल के फॉर्म में पैसा आ रहा है, पैसा आ रहा है, काम नहीं कर रहे हो, घर पे बैठे हो तो कैसे आएगा? या तो आप अपने एसेट को बेचोगे या फिर अपनी लाइबिलिटी को बढ़ा दोगे, या तो अपना सामान बेचोगे पैसा आ जाएगा, या फिर किसी से उधार मांग के लाओगे तो पैसा आएगा। तो capital receipt is a receipt where we reduce the asset और इंक्रीज द लाइबिलिटी, तब हमारे पास पैसा आया।
अब गवर्नमेंट के पास भी गाइस उसी को कैपिटल रिसीट कहते हैं कि गवर्नमेंट या तो कोई अपना एसेट बेचे या फिर अपनी लाइबिलिटी बढ़ा दे तो गवर्नमेंट के पास पैसा आ जाता है। That is called capital receipt, जिसका रिलेशन एसेट्स और लाइबिलिटी से है, कैपिटल से है हमारी। अब गाइस सबसे पहले गवर्नमेंट क्या करेगी, अगर बोरोइंग्स करती है तो कैपिटल रिसीट में सबसे पहले अगर आपने लोन ले लिया, उधार ले लिया, बोरोइंग्स, गवर्नमेंट के पास पैसा आ जाएगा। गवर्नमेंट कहाँ से उधार लेती है? आरबीआई से भी लेती है, वर्ल्ड बैंक से भी लेती है, इंटरनेशनल बैंक से भी लेती है, राइट। सो पैसा आ जाता है, गवर्नमेंट को चाहिए होता है पैसा, ठीक है। आपको भी पता है गवर्नमेंट कितने खर्चे कर रही है, तो उसको पैसा चाहिए, उधार लेगी, बोरोइंग्स कहलाएगा। इसके अलावा गवर्नमेंट स्मॉल सेविंग्स भी लेती है गाइस, जो पोस्ट ऑफिस में सेविंग्स होती है, गवर्नमेंट डिफरेंट डिफरेंट स्कीम निकाल के लोगों से सेविंग्स कराती है और उस पैसे को भी यूज़ करती है, that is called small saving schemes. इसमें अगर मैं आपको एक मोस्ट इंपॉर्टेंट जो अभी हम लोगों के हुई भी थी, दैट इज विकास किसान विकास पत्र, तो ये जो थी ये फेमस मानी गई थी, जिसमें लोग सेविंग्स करते हैं और गवर्नमेंट यूज़ करती है, ठीक है। तो देखो ये तो गवर्नमेंट ने उधार लिया तो गवर्नमेंट के पास कैपिटल रिसीट आई। अब गवर्नमेंट कैसे पैसा देती है, मतलब कैसे पैसा देती है नहीं, एसेट कैसे रिड्यूस होते हैं और पैसा कैसे आता है। तो गवर्नमेंट क्या करती है, अगर गवर्नमेंट को पैसा चाहिए, लोन कहीं से मिल नहीं रहा, तो गवर्नमेंट क्या करेगी, अपने एसेट बेचने लग जाएगी, जो कि अभी हमारे देश में बहुत कॉमन सी बात है, हो रही है, चीज़ें बिक रही है, रेलवे बिक रहा है, बहुत सारी चीज़ें हमारी बिक रही है, राइट। पता नहीं सही है गलत है, ये तो गवर्नमेंट को सोचना चाहिए। बट और किस तरीके से पैसा आता है, डिसइन्वेस्टमेंट। डिसइन्वेस्टमेंट बोले तो जहाँ पे गवर्नमेंट का शेयर था गवर्नमेंट ने बेच दिया और पैसा ले लिया, ठीक है, तो अपना एसेट कम कर दिया। एक और एसेट होता है गाइस, गवर्नमेंट जो लोन देती है स्टेट गवर्नमेंट को या अदर किसी को भी, तो गवर्नमेंट ने अगर किसी को लोन दिया उसका पैसा वापस आ रहा है, तो जब लोन दिया था गवर्नमेंट ने तो वो उसका एसेट बन गया था। आज उसका अगर पैसा वापस आ रहा है तो वो उसका एसेट कम हो रहा है। अगर मैंने किसी को उधार दिए एक लाख, तो मुझे पता है एक लाख रुपए आने हैं, मेरा एसेट है वो मैंने दे रखे हैं किसी को, जब वो मुझे वापस करेगा तो इट मीन्स मेरा रिकवरी ऑफ लोन हो रहा है, मेरा पैसा मेरे पास वापस आ रहा है, तो मेरा एक एसेट क्या हो रहा है, कम हो रहा है, लेकिन वो मेरी इनकम नहीं है, इनकम नहीं है क्योंकि वो क्या था, मेरा एसेट बन चुका था, राइट। तो इस चीज़ को समझना है। रिकवरी ऑफ लोन आपका एक एसेट कम करता है, क्योंकि जब आप लोन किसी को देते हो तो वो आपका एसेट बन जाता है, हमने Accounts में पढ़ा है इस चीज़ को, राइट। तो आपका अगर रिकवरी ऑफ लोन हो रहा है या फिर आप कोई भी अपना एसेट बेच रहे हो, दैट इज कॉल्ड डिसइन्वेस्टमेंट, तो भी आपके पास पैसा आता है, तो उसे हम कैपिटल रिसीट कहते हैं, जिसका रिलेशन एसेट बेचने से है, पैसा आएगा, या फिर उधार लेने से है।
अब बात करते हैं गाइस कैपिटल एक्सपेंडिचर की। कैपिटल एक्सपेंडिचर किसे कहते हैं? गवर्नमेंट खर्चा करेगी, गवर्नमेंट खर्चा करेगी तो उसका कोई ना कोई एसेट बनेगा। लाइक like, आज के टाइम में हॉस्पिटल्स पे खर्चा करते हैं बनाने पर, तो हॉस्पिटल एक एसेट बन के खड़ा होता है। मेट्रोज, इसके अलावा आपके ये फ्लाईओवर्स, ये सब क्या है, गवर्नमेंट एसेट्स क्रिएट कर रही है, तो खर्चा कर रही है, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर कर रही है, which either creates a asset और रिड्यूसिंग द लाइबिलिटी, या फिर गवर्नमेंट खर्चा कर रही है अपनी लाइबिलिटी को कम करने के लिए। जैसे अगर वो अपने लोन को रीपे कर दे, यानी कि लोन पे कर दे, तो गवर्नमेंट रीपेमेंट कर देगी अगर लोन की, तो उसकी लाइबिलिटी कम हो जाएगी। तो ये वो खर्चे हैं जिससे या तो हमारा एसेट बनेगा, ठीक है, या फिर हमारा लाइबिलिटी, हमारी लाइबिलिटी कम होगी। अगर हम घर पे बैठे हैं और हम कोई एसेट खर्चा कर रहे हैं और हमारा कोई एसेट आ रहा है, कार आ रही है, कुछ भी आ रहा है, तो वो हमारा क्या है, कैपिटल एक्सपेंडिचर है, बिकॉज वो हमारा एसेट आ रहा है। लेकिन अगर आप बिजली के बिल पर पैसा खर्च करते हो तो क्या आपके पास कोई एसेट आता है? नहीं आता, तो वो कैपिटल एक्सपेंडिचर नहीं होगा। कैपिटल एक्सपेंडिचर से जब आप खर्चा करोगे तो कोई एसेट बनेगा या फिर आपकी कोई लाइबिलिटी कम होगी। लाइक मैंने अपना बैंक लोन पे किया, मेरी लाइबिलिटी कम हो गई, गवर्नमेंट भी पे करती है, गवर्नमेंट की भी लाइबिलिटी कम हो जाती है। सो गवर्नमेंट की अगर लाइबिलिटी कम होगी वो उसका कैपिटल एक्सपेंडिचर कहलाया जाएगा। गवर्नमेंट अगर कोई एसेट खरीदेगी उसका कैपिटल एक्सपेंडिचर कहलाया जाएगा। तो खर्चा होगा तो कोई एसेट बनेगा या लाइबिलिटी कम होगी। तो ये जो कैपिटल एक्सपेंडिचर और रिसीट है, इसका डायरेक्ट रिलेशन किससे है? हमारे एसेट्स और लाइबिलिटी से। आई होप गाइस आपको ये समझ आया होगा। अगर समझ आया तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना और शेयर करना with your friends. And yes, आप अपने डाउट मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। Thank you.